किसान भाइयों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Dhakad agriculture में। किसान भाइयों, इस वीडियो में हम बात करेंगे भिंडी की फसल के बारे में। भिंडी की फसल में पहला खाद हमें कब डालना चाहिए और पहले खाद में कौन-कौन से खाद डालना चाहिए जिससे कि भिंडी की फसल की जो बढ़वार है वो अच्छी तरीके से हो सके और हमें ज़्यादा से ज़्यादा पैदावार मिल सके। तो इस वीडियो में आपको संपूर्ण जानकारी मिलने वाली है। अगर आप भी भिंडी की खेती करते हैं या फिर करना चाहते हैं तो यह वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद साबित होगा। किसान भाइयों, इस वीडियो में जो खाद मैं आपको बताने वाला हूं, अगर उन खाद का उपयोग आप पहले खादों में करते हैं तो आपको काफ़ी शानदार रिजल्ट देखने को मिलेंगे और आपकी जो भिंडी की फसल है उसकी पैदावार भी काफ़ी शानदार निकलने वाली है। किसान भाइयों, यूट्यूब पर बहुत ही कम चैनल ऐसे हैं जहां पर भिंडी की या फिर सब्जी वर्गीय फसलों के बारे में जानकारी दी जाती है, ख़ास तौर पर भिंडी फसल के बारे में। तो हमारे चैनल पर आपको सभी प्रकार की खेती-बाड़ी से संबंधित जानकारियाँ मिलती रहती है। बस आप कमेंट करके हमें पूछ सकते हैं कि हमें इस टॉपिक पर जानकारी चाहिए, हम उस टॉपिक पर आपको जानकारी दे देंगे। अब किसान भाइयों, वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले मेरा आपसे एक छोटा सा निवेदन रहेगा। अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को नीचे दिए गए लाल अक्षरों के सब्सक्राइब बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके पास में एक घंटी के निशान को दबा दीजिए ताकि आगे भी आपको इसी प्रकार की जानकारियाँ हमारे चैनल के माध्यम से समय-समय पर देखने को मिलती रहेगी। किसान भाइयों, बात करते हैं भिंडी के बारे में। तो भिंडी एक सब्जी वर्गीय फसल है और सब्जी वर्गीय फसलों में माइक्रोन्यूट्रिएंट वाले खादों का सबसे बड़ा रोल होता है। अगर हम सब्जी वर्गीय फसलों में माइक्रोन्यूट्रिएंट खाद की पूर्ति समय पर नहीं करते हैं तो हम हमारी फसल से मन इच्छानुसार पैदावार नहीं ले सकते हैं। तो अब मिक्स माइक्रोन्यूट्रिएंट में हमें कौन-कौन से खाद लेना चाहिए, इसी के बारे में बात करने वाले हैं। तो किसान भाइयों, सबसे पहले बात करते हैं कि हमें पहला खाद कौन से समय पर डालना चाहिए। देखिए किसान भाइयों, जब आप भिंडी की बुआई करते हैं तो बुआई से लगभग 15 से 20 दिन या फिर 22 दिन के आसपास जब आपकी भिंडी की फसल हो जाती है, भिंडी छोटी-छोटी उगकर खेत से बाहर आ जाती है, तो उस समय पर आपको पहला खाद उसमें डाल देना चाहिए। अब बात आती है कि पहले खाद में कौन से खाद हम ले सकते हैं। देखिए किसान भाइयों, पहले खाद में सबसे पहले नंबर पर हम बात करेंगे यूरिया खाद के बारे में, क्योंकि चाहे कोई सी भी फसल हो, जब उसकी वानस्पतिक प्रारंभिक अवस्था होती है तो उस समय पर नाइट्रोजन की सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है और नाइट्रोजन की पूर्ति के लिए यूरिया खाद सबसे बेस्ट रहता है। तो यूरिया खाद आपको सबसे पहले नंबर पर लेना चाहिए। यूरिया खाद के रूप में यूरिया खाद की जो आप मात्रा रखोगे वो आप 20 से 25 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से रख सकते हैं, क्योंकि भिंडी में अगर हम ज़्यादा मात्रा में भी यूरिया डाल देते हैं तो उससे भी रिएक्शन हो सकता है। तो आपको ना तो कम मात्रा लेनी है ना ही ज़्यादा मात्रा लेनी है।
आपको 20 से 22 या फिर 25 किलोग्राम तक प्रति एकड़ के हिसाब से यूरिया खाद की मात्रा लेनी है, जिसमें उपस्थित छियालीस परसेंट नाइट्रोजन आपकी फसल में हरापन लाएगी और जो रुकी हुई ग्रोथ होती है उस ग्रोथ को बढ़ाएगी और आपकी फसल अच्छी तरीके से शुरुआती अवस्था में ग्रोथ करेगी। इसके साथ में सबसे प्रमुख चीज़ आती है माइक्रोन्यूट्रिएंट खाद। अब माइक्रोन्यूट्रिएंट के का नाम सुनकर बहुत सारे किसान भाई कंफ्यूज हो जाते हैं कि कौन सा खाद लें। तो देखिए किसान भाई, यहाँ पर मैं आपको दो खाद बताने वाला हूँ जिनमें से आप एक चीज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। पहला तो जो पीआई कंपनी की बायोविटा आती है दानेदार। किसान भाइयों, बायोविटा दानेदार में लगभग चौंसठ प्रकार के यौगिक तत्वों का मिश्रण रहता है और बायोविटा एक जैविक उत्पाद है। इसका जो उपयोग है हम माइक्रोन्यूट्रिएंट के रूप में कर सकते हैं। इसके अंदर nitrogen, phosphorus, potash, zinc, carbon, manganese, magnesium, इसके अलावा कई प्रकार के विटामिन, एंजाइम्स, कार्बोहाइड्रेट मौजूद रहते हैं जो हमारी फसल की जड़ों का विकास करते हैं, पौधे में क्लोरोफिल की मात्रा को बढ़ाते हैं, पौधा अच्छी तरीके से भोजन बनाता है। और सबसे प्रमुख बात की यह जो मिक्स माइक्रोन्यूट्रिएंट खाद है यह हमारी फसल को रोगों से लड़ने के प्रति सहनशील बनाता है, जिससे हमारी फसल में जल्दी से कोई रोग भी नहीं आ पाता है। तो अब बात दूसरे नंबर पर बात करते हैं इफ्को सागरिका के बारे में। किसान भाइयों, इफ्को सागरिका और बायोविटा दोनों ही एक ही काम करते हैं। आप चाहे तो बायोविटा का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आप चाहे तो सागरिका ले सकते हैं। अब इसकी मात्रा की बात करें तो आप बायोविटा ले रहे हैं तो चार किलोग्राम पर एकड़ के हिसाब से ले सकते हैं और अगर सागरिका ले रहे हैं तो आप दस किलोग्राम पर एकड़ के हिसाब से इफ्को सागरिका ले सकते हैं। इनके साथ में आप दो किलोग्राम ह्यूमिक एसिड प्रति एकड़ के हिसाब से ले सकते हैं। दो दो किलोग्राम अगर आप नहीं लेते हैं तो आप एक किलोग्राम तो ज़रूर लेवें। किसान भाइयों, ये तीनों ही खाद आपको एक साथ में मिक्स करके अपनी प्याज सॉरी अपने भिंडी की फसल की जब आप पिलाई करते हैं तो उससे पहले डालकर फिर बाद में पिलाई कर देनी है। किसान भाइयों, आपकी भिंडी की फसल की ग्रोथ काफ़ी शानदार होगी। जानकारी आपको कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। हम मिलेंगे नए वीडियो में नई जानकारी के साथ में।